सोयाबीन तेल में ऊंचे दामों पर ग्राहकी अटकने के साथ कुछ प्लांटों की मुनाफा वसूली की बिकवाली बढ़ने से सोया तेल में मंदी रही। सोया तेल दौर 10 से 15 रुपए घटकर आठ सौ पचानवे से 890, पाम तेल इंदौर 908 से 910 रुपए प्रति 10 किलो रह गया। हालांकि ज्यादा मंदी की गुंजाइश कम नजर आ रही है। दरअसल चालू वर्ष के दौरान दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में सोयाबीन का शानदार उत्पादन होने का अनुमान है। पिछले साल ब्राजील में तो उत्पादन बेहतर हुआ था, मगर अर्जेंटीना में सूखा पड़ने से उत्पादन घटकर पिछले कई वर्षों के निचले स्तर पर आ गया था। इस वर्ष अर्जेंटीना में अच्छी वर्षा हुई है और सोयाबीन फसल की पैदावार में भारी बढ़ोतरी की उम्मीद है। दरअसल संसार में सोयाबीन के उत्पादन एवं निर्यात में ब्राजील पहले तथा अर्जेंटीना तीसरे नंबर पर है, जबकि अमेरिका दूसरे स्थान पर रहता है। सोयाबीन का उत्पादन अर्जेंटीना में बढ़कर 520 से 530 लाख टन की ऊंचाई पर पहुंच जाने का अनुमान है, जो पिछले साल की तुलना में दोगुने से भी ज्यादा है। इसी तरह ब्राजील में सोयाबीन का उत्पादन 1530 लाख टन होने की संभावना व्यक्त की गई है। आपको बता दें कि ब्राजील में पहले 1640 लाख टन के उत्पादन का अनुमान लगाया गया था, लेकिन सबसे प्रमुख उत्पादक प्रांत माटो ग्रोसो सहित उत्तरी भाग के कुछ अन्य राज्यों में बारिश कम होने तथा तापमान काफी ऊंचा रहने से फसल को जबरदस्त क्षति हुई, जिससे उत्पादन अनुमान में काफी कटौती कर दी गई। ब्राजील में सोयाबीन की नई फसल की कटाई तैयारी पहले ही आरंभ हो चुकी है और वहां इसकी सप्लाई तेजी से बढ़ने लगी है, जबकि अर्जेंटीना में अगले महीने से फसल की कटाई शुरू होने की संभावना है। भारत में सोयाबीन तेल का सर्वाधिक आयात अर्जेंटीना और ब्राजील से होता है, जबकि चीन में सबसे ज्यादा सोयाबीन ब्राजील से मंगाया जाता है। सोयाबीन का बेहतर उत्पादन होने की संभावना से सोया तेल का भाव नरम पड़ गया है। मंडी सोयाबीन 4500, सरसों निमाड़ी 6300, रायडा 4800 से 5000, नया रायडा 4500 रुपये प्रति क्विंटल बोला गया। Bureau report, Market Times TV.